Hello Friends, Welcome to Parchala, My Name is Ankur और यह है History का Lecture No.3 वो Students जिन्होंने Lecture 1 और Lecture 2 मिस कर दिये या अटेंड नहीं किये उनके लिए मैंने First Two Lectures के Link डेस्क्रिप्शन में मेंशन किये हैं वो वहाँ जाके उन Lectures को रेफर कर सकते हैं Further Students, आपको जैसे पता होगा कि मैं Motivational Quote शेयर करता हूँ तो यह आज का Motivational Quote है हमारा Move Out of Your Comfort Zone You can only grow if you are willing to feel awkward and uncomfortable when you try something new यह Quote है Brian Tracy का जो कि USA के जाने माने Motivational Speaker है और साथ ही साथ जो है Author भी है, बहुत सारी Books इन्होंने लिखी है इस Code को शेयर करने का मेरा आपसे Main Moto बस इतना है क्योंकि हमारे को हमारे Comfort Zone से निकलना बहुत जरूरी है हमारे Life में यह अगर हमारा Comfort Zone है और इसके बाहर हमारी जो Success अगर लाइक करती है जो हमारी जो Success है वो इस Comfort Zone के बाहर लाइक करती है तो हमें इस comfort जो उनसे बाहर निकलना पड़ेगा I know कि इस comfort जो उनकी जो boundary है ये जो boundary है इससे जो है बाहर निकलना बहुत जादा difficult है बट इससे अगर आप बाहर निकलोगे तो आप you can only grow अगर आप तभी आप grow कर पाओगे अपने आपको जान पाओगे explore कर पाओगे और अपना एक जो नया version है version 2.0 version 3.0 में आप अपना version update कर पाओगे ये इससे बाहर निकलना थोड़ा awkward होगा uncomfortable होगा difficult होगा बट जब आप इससे बाहर निकल जाओगे तो आपको जो success मिलेगी वो जितना भी जो pain होगा उस सब को वो vanish कर देगी इस बात को share करने का मेरा main motto इतना है कि आप लोगों ने मुझे comment box में मैं आप लोगों comment पढ़ता रहता हूं लगाता हूं और उसमें मैंने ये देखा कि आप लोगों ने मुझे बोला कि सर हिंदी में content provide कीजिए तो उसी के लिए मैं आप सो थोड़ा से बताना चाहता हूं कि as per the current scenario English जो है बहुत ही ज़ादा important language है और अगर हम English में अपने आपको थोड़ा सा adopt कर पाएंगे तो हमारे लिए बहुत ज़ादा beneficial होगा क्योंकि मैं अपना personal experience आपके असाथ share करता हूँ जिसमें मैंने history, geography और quality मैं खुद भी हिंदी में पढ़ता था तीनो subject को बट मेरे mentor ने मुझे suggest किया कि अपना English में subconsciously आपको अगर level बढ़ाना है तो आप इन तीनो subject को भी English में ही पढ़ें और ताकि आपको बहुत ज़ादा इसका बहुत अच्छा impact जो है देखने को मिलेगा और रियल में जब मैंने English में तीनो subject को पढ़ा था history को, geography को और quality को तो मुझे बहुत सारे नए vocab जानने को मिले थे जिनका जो शायद मैं वैसे नहीं पढ़ पाता पर मुझे ऐस तरह से vocab जानने को मिले थे तो मुझे इसका बहुत ज़ादा फायदा हुआ था इसलिए मैं आप लोगो सजेस्ट करूआ कि एक बार आप भी English में जरू ट्राइ कीजिए चले दोस्तों फिर स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक British Expansion and Conquest of Bengal बंगाल विजए तो इसमें सबसे पहले मेंशन आता है मुर्शित कुली खान का जो की बंगाल के नवाब थे 1717 से लेके 1727 तक इनको जो है फरुख शियर फरुख शियर जो थे मुगल बाश्शा थे उस वक्त दिल्ली में इन्होंने इनको बंगाल का नवाब जो है नुक्त किया था और ये वहाँ पे बंगाल में इंडिपेंडेंट रूलर थे इनको दिल्ली में नुक्त जरूर किया था पर ये अपना साशन थी इन्होंने अपनी राजधानी जो है ये डाका है डाका जो उस वक्त बंगाल की राजधानी होती थी वहां से इन्होंने मुर्शिदाबाद यहां पे इन्होंने इसको बंगाल जो अपनी राजधानी थी इन्होंने यहां से यहां पर ट्रांसफर कर दी थी इसलिए इनका म mention important है दूसरे आते हैं इनके बाद मुर्शित कुली खान के बाद में इनके son-in-law जो है 12 साल के लिए गद्दी पर बैठे उनका mention नहीं है उसके बाद इनके son-in-law के जो son थे वो थे सरफराज खान सरफराज खान जो है वो एक साल के लिए गद्दी पर बैठे थे और उसके बाद सरफराज खान को अलीवर्दी खान ने जो की बिहार के जो है ये deputy governor थे deputy governor थे बिहार के इन्होंने जो है सरफराज खान को इन्होंने मार दिया था और मारने के बाद ये यहाँ पर बंगाल के नवाब बन गए थे लिवर्दी खान और अपने इस काम को जस्टिफाई करने के लिए उस वक्त के जो राजा थे दिली के राजा जो थे मुगल बाश्या मुहमद शाह रंगीला उनको इन्होंने जो है दो करोड रुपए दिये थे अपने इस एक्ट को जस्टिफाई करने के लिए कि मैंने जो किया है मैं बंगाल का नवाब बनूँगा उसको जस्टिफाई करने के लिए दो करोड रुपए नवाब मौमशा रंगिला को दिये थे इन्होंने अपने साशनकाल में इंगलिश और फ्रेंच की जो फैक्टरी जो कलकता में और चंदनगर में उनको फैक्टरी लगाने से रोका था यह था हमारा कलकत्ता का एरिया यह था कलकत्ता और यह था चंद्नगर तो इसको यहाँ पनोंने फैक्टरी लगाने से इन दोनों को मना कर देया था जबकि 1770 के जो फर्रुक शियर का जो फर्मान था जिसमें उन्होंने जब उनको उन्होंने छूट दे दी थी अंगरेजियों को फैक्टरी लगाने की तो उन्होंने उनको प्रिवेंट किया था क्योंकि वो यूरोपियन्स को कहीं न कहीं थोड़ा समझ गए थे जब अलीवर्दी खान जब बिमार हो गए तो इन्होंने अपने ग्रांट सन जो कि इनके पोते ते सिराज दौला उनको बता दिया था कि यूरोपियन्स से मकाबला करने की मत सोचना और कर सोचना तो अलग-अलग सबसे मकाबला करना क्योंकि इन से एक साथ मकाबला करना हम भारत के जो imperialism का जो शुरुवात ही थी सामराजवाद की जो शुरुवात होई थी उसका हम इसको बीज बोलते हैं बीज इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसी बाद अंगरिजाओं को कहीएन पहीं फिल होने लगा था कि वो जो है इंडिया में conquer कर सकते हैं तो उसके जो कारण थे वो battle of policy क्यों हुआ उसके कारण क्या थे तो नवाब जो सिराज उदोला उनको मैंने short में सिराज लिखा है सिराज उदोला ने ब्रिटिश की जो factory थी कासिम बाजार में उसको जो है इनोंने cease कर दिया था और जो ब्रिटिश जो अपना एक उनका जो फोर्ट विलियम जो किला था जो ब्रिटिश का जो फोर्ट विलियम जो किला था वहाँ पर जो वो basically क्या कर रहे थे वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा arms लगा रहे थे अस्त्र और सस्त जो वहाँ पर लगा रहे थे उनको यह था कि यहाँ पर जो इनकी चंदरनगर में जो फ्रांस की जो फ्रांसीसियों की जो फैक्टरी थी तो इनके साथ उनकी कहीं न कहीं कंफलिक्ट होते रहते थे फ्रांसीसियों के साथ में कंफलिक्ट होते रहते थे उनके फ्रांस के साथ में तो उनके साथ लड़ाई करने के लिए अपनी सेफटी और सिक्योरिटी के लिए और साथ साथ नवाब के साथ भी अगर उनका कोई युद्ध हो तो उसको करने के लिए वहाँ पे फोर्ट विलियम में वो अस्तर और सस्तर को बढ़ा रहे थे और जब सिराज उद्लौ को पता चला कि उनके एरिया में उनको भी ना बता इस तरह की एक्टिविटीज हो रही है तो उनको उसी वक्त बिटिश फैक्टरी को जो है सीज कर दिया और जितना भी काम चल रहा था उसको सब को रोक दिया और जितने भी बिटिश ओफिशल्स थे उनको उसी वक्त बंदी मना लिया और उन सब को फोर्ट विलियम में ही उनको जो है कैद कर दिया प्रिजनर बना दिया ये टोटल 146 लोग थे इनको उस वक्त 14 भाई 18 फीट का जो एरिया था उसमें ही इनको रख दिया गया था और हुआ ये था कि जब सुबह दरवाजा खोला गया था तो 23 लोग उनमें हो गई थी तो इस जो इतनी सारे लोगों की देथ हो गई एकने सारे लोगों को इतने छोटे से एरिया में ठूस देना भर दिया गया तो इस जो जो ट्रेजडी होई थी इसको ब्लैक होल ट्रेजडी बोलते हैं इसको ऐली इस लिए बोलते हैं क्यों कि इस बात के पुक्ता है तथाकत रूप से यह हुई थी ट्रेजिडी तो यह ब्लैक होल ट्रेजिडी से नमाले तीन कोशन आते हैं कि यह किसके शाशन में हुई थी तो यह सिराज उद्दौला के साशन में हुई थी, दूसरा कोशन आता है यह कहां हुई थी कहां हुई थी तो यह कैलकटा में हुई थी और तीसरा कोशन यह आता है कि यह कहां पे हुई थी तो यह हुई थी, फोर्ट विलियम में फोर्ट विलियम में हुई थी तो आपको यह तीनों चीज़ें पता होनी चीज़ें ब्लेक होल ट्रेजिडी से रिलेटेड उसके बाद जब यहां पर जो इतने सारे बंदी बना ले गएते तो एक जहां पर जो इनका जो कमांडर था वो किसी तरह यहां से भागने में सफल हो गया उसने जाके बिटे क्लाइब ने यहां पर पानि के रास्ते से यहां पर आये पानी के रास्ते से यहां पर आके उन्होंने जो है कलकता पे हमला बोल दिया یہ हमारा कलकता था यहां पे हमला बोल दिया और यहां पे उनको जीत लिया तो नवाब सिराज-उ-दौला वहाँ पे वो बैटल को हार गए और यहां पे अली नगर की जो है ट्रीटी उनके साथ में संधी जो basically उन्होंने sign कर ली तो उससे जो है Robert Clive को ये थोड़ा सा ये अन्भव हुआ कि यहाँ पर battle of ये इतना ये छोटा सा battle यहाँ पर हार गए इतना छोटा सा battle यहाँ नहीं लड़ पाए यहाँ पर तो इनको एक थोड़ा सा ये लगा कि वो पहले से दिमाग में यहीं सोच के गएते हैं कि अब ये वाला जो युद मैं करने जा रहा हूँ हमारा उद्देश शेकीवल कलकता को लिना नहीं है जबकि हमें जो बाकी जो बंगाल के और पार्ट्स में भी इसको जो है बिटिस का जो एमपायर है इसको और जादा हमें स्ट्रेंथ फुल करना है और जादा और लॉंग टाइम के लिए करना है लॉंग टाइम के लिए इसको हमें करना है और लंबे टाइम के लिए करना है और स्ट्रेंथ फुल करना है तो उसकी एक प्रोसेस बनाने के साथ ही वो दिमाग में यह बात लेके आये थे केवल कलकता जीतना उनको अदेश नहीं था वो उन्होंने केवल एक दिखावा किया था ट्रीटी उनको साइन कर दी थी उनको यह दिख गया था कि यह नवाफ सराजद्ला था थोड़े कमजोर हैं तो उसके बाद क्या हुआ कि उसके द एक तरीके से यह इसका बीच जो है बोया जा चुका था इसकी एक चोटी सी नीव हो गई थी और यह कॉशन आता है डिरेक्ट एंग्जाम में कि कौनसे बैटल के बाद हो गया था तो यह प्लासी का जो जो दूआ था उसके बाद जो है यह हो गया था तो हुआ यह था कि सत उसके बाद क्या हुआ, 1757 में, रोबर्ट कलाइव और नवाफ सिराजुद्डॉला के बीच में, यह प्लासी का युद्ध हुआ, प्लासी के युद्द का ऐसा हुआ कि इसकी जो कॉंस्पिरेसी थी, वो नवाफ सिराजुद्डॉला के अगेंस्ट में खेली गई, जिसमें म नीर जाफर जिनके पास सेना की टुकडी थी, राय दुलभ उनके पास भी सेना की एक टुकडी थी, अमी चंद जो की main vyaपारी थे, business man थे वहां के, बंगाल के business man थे, और जगत सेट, जो की, वहां पर main banker भी बेंकर थे, बहुत बड़े banker थे वहां बंगाल के, तो इन चारों के साथ में मिलके Robert Clybe ने इनके साथ में प्लस हो गए थे Robert Clybe और इनों ने मिलके konspiracy करी और नवाब सिराज उदोला को इनों ने युद्ध में हरा दिया इसलिए इसको बुला गया कि युद्ध च्छद में युद्ध था ये धोके के साथ जो है यह दो लड़ा गया यह दोके से जीता अंग्रेजों ने तो नवाब को जो है मीरन जो की मीर जाफर के सन थे जिनकी मेतो कांग शाथी मीर जाफर की यहाँ पे नवाब बनने की तो उनके सन मीरन ने जो है नवाब को जो है मार दिया मीर जाफर को नवाब बना दिया गया अंग्रेजों ने इसके बाद में और अंग्रेजों को ये बेसिकली अंग्रेजों के पपेट थे जैसा अंग्रेज बोलते थे वैसा ये करते थे जैसे वो रेवेन्यू की कहते थे वैसा रेवेन्यू उनको ज salary जैसे ये free trade की बात करते थे वैसी free trade के लिए agree हो जाते थे बहुत जल्दी ये agree हो जाते थे तो इसलिए इन्हों ने हां कर दो मीद जाफर को इन्हों ने जो अपना puppet था उनका cut putli था जैसे वो बोलते थे वैसे काम होता था इसलिए उसको ने नवाब बना दिया इनको undisputed राइस मिल गए free trade बंगाल में free trade करने के जो कि आज के टाइम में जो है बंगाल बिहार औरीशा अलग लग पार्टे वेस्ट बंगाल बिहार औरीशा जो उस टाइम पर पूरा एक बड़ा बंगाल होता था और इस्ट इंडिया और जो है जो बिटिस इंपरिलिजम जो है सामरा जवाद का एक जो है बीज सीड जो है बो दिया गया था भारत की धरती में बिटिस के शाशन के लिए इसके बनाता है बिटिस बैटल ऑफ बकसर बैटल ऑफ बकसर का mention ऐसे है कि जो मीर जाफर जो थे तो जब मीर जाफर जब बहुत टाइम तक अंग्रेजों के पपेट की तरह काम करते रहे तो एक टाइम पे इनको लगने लगा कि ये भी थोड़ा उनसे खिन हो गए थे अंग्रेजों से एनॉई हो गए और इन्होंने जो है डचेस के साथ जो है प्लान करा कि हम कुछ जो है कॉंस्पिरेसी कर लेते हैं और एक युद्ध करने की पुशिश करी थी डचेस के साथ मिलके अंग्रेजों को भार निकालने के लिए उसी में जिसमें आना को कल मेंशन किया था पिछले लेक्चर में कि बैटल ओफ बेदारा जो हुआ था वो बैटल ओफ बेदारा हुआ और जिसमें जो है डच जो है अंग्रेजों से हार गए थे लौस्ट हो गए एबल रूलर था वो किसी भी तरह से अंगरेजों के दबाब मेरे काम नहीं करना चाता था और वो अंगरेजों के साथ में उनके पर जो मिस्यू जो रहा था उसका उनने गोर विरोथ उसके वह भूब जाधा एंगरी हो गया था उसने उसका बहुत जाधा कंफरेंटेशन किय था अंगरियों के साथ में और इसके लिए उसनों जो है लोकल जो डूटी वो लगाते थे उसको उन्होंने फ्री कर दिया था इंडिया के वापारियों के लिए ताकि वह कंप्टिशन वहां पर मार्केट कर सकें साथ-साथ उन्होंने अपनी जो कैपिटल थी वह मुर्शिद अंगरियों का जहां वहां पर ज्यादा पावर सेंटर बन रहा था तो इसलिए उन्होंने मुंगेन में ट्रास्पर कर लिया जो कि बिहार में था प्रिजेंट में बिहार में है उस टाइम में बंगाल में इनके आसपास ही था तो इन्होंने वहां पर ट्रास्पर कर लिया ताकि जो है इनका वाबे power center create हो सके बट इन्होंने उसके बाद इनके जब इतने यह causes थे basically battle of boxer को होने के इसी चीजों को होने के साथ-साथ इनके आपस में जो है जो differences थे अंगरेजियों के बीच में जो differences थे वो increase होते रहे बढ़ते रहे प्लस होते रहे इसके बाद इनके ती वार हुए तीनों वार जो है ये चोटे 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 वार थे चोटे चोटे वार जो थे ये मीर कासिम जो है हार गए और उसके बाद जो चोटे चोटे वार हुए मीर कासिम हार गए तो ये महाँ पे जाके उन्होंने यहां से भाग गए और मीर कासिम भाग के उन्होंने उनका कहीं न कहीं दिमाग में ये था कि वो भी अपना expansion करना चाते थे अपने साम राज्यका तो इसलिए वो भी इनके साथ हो लिए कि अंग्रेजों को निकाल के हम अपने राज्यका expansion कर लेंगे और सब लोग आपस में सही से अपना साशन करेंगे इन्होंने फिर उसके बाद इन्होंने 764 में हेक्टर मुन्रो के साथ इनका युद्ध लड़ा गया और हेक्टर मुन्रो के कमांडिंग जो ओफिसर थे विटिशर्स के उनके उसमें लड़ाई होई और ये यो ovी और ये युद्ध हार गए इनकी दोनों की सेना होने सही से पार्टिपेट नहीं किया युद्ध में और उसका consequence यह हुआ कि जो battle of boxer है जैसा कि यह battle of boxer जो रहा यह इधर लड़ा गया था battle of boxer यहां लड़ा गया था अवध के अवध है और यहां battle of boxer लड़ा गया था उसके बावजूद यहार गए उसके consequences यह रहे कि Britishers जीत गए मीर जाफर को उन्होंने फिर से थ्रोन पे बिठा दिया मीर जाफर को फिर से थ्रोन पे बिठा दिया कि at least वो उनका puppet तो था जरूर उनसे थोड़ी सी conspiracy जरूर करी थी बट वो उनका puppet ही था मीर कासिम जो है भाग गया और बाद में उनकी मीर कासिम की देथ हो गई उन्हों और जो Robert Clive जो है वो अब Lord Clive बनके भारत में आया था क्योंकि Lord Clive इसलिए बना दिया था क्योंकि 1757 में जब ये battle जीत गए थे तो इनको Lord की उपादी दी दी गई थी और साथी साथ इनको House of Commons में इनको जो है उस वक्त जो है सम्मान दिया गया था House of Commons में इनको सामिल कर लिया गया था Robert Clive को 1765 में तो 1765 में Robert Clive ने दो जो है ट्रीटी साइन करी दो संदी साइन करी एक उन्होंने सालम के साथ में साइन करी थी और दूसरी नोने सुजाओ दोला के साथ में साइन करी थी सालम के साइन ये करी थी कि उनको जो है अलाबाद में जो है कमपनी का जो है प्रिजनर बना दिया गया था इसके आवज में उनको 26 लाक रुपे की जो है पेंशन दी गई थी शाह अलंको सालाना और सुजाओ दोला को जो है अवद जो है उनको वापिस दे दिया गया था इसके अवज में उनसे सुजाओ दोला से 53 लाक रुपए अंग्रेजों ने लिये थे 53 लाक रुपे बिटिशर्स ने लिये थे उनके ये लिये थे इंडेमिनिटी के जो इनका जो वार में जो खर्चा हुआ था उसकी भरपाई के लिए सुजा उद्दुला ने इनको 53 लाक रुपे दिये थे और अपना साशन ने स्टार्ट किया कंपनी ने दिवानी राइट्स जो ए उस वकत जो मीर जाफर से ले लिये थे दिवानी राइट्स था रेवेण्यू करेक्शन पर पर एक्यों को आक 좋아 Cars निये लिया था औने जामत ज स्टार्ट कर लेगी था जो पलिस और जूआ से मनात काम बहानी होता है उसके बाद Warren Hastings ने इस सिस्टम को जो है end कर दिया 1773 में 1773 में उन्होंने regulating act लेके आये थे और जिसके थूरू उन्होंने इस साचन को जो है finish कर दिया था तो question ऐसे बनते हैं कि कौन से जो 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 जन्होंने इस सिस्टम को end किया था तो वो Warren Hastings ने end किया था डुल गवर्मेंट और बंगाल कफ फोर्म हुई थी सत्यासो पैसर्ट में फोर्म हुई थी बैटल ऑफबकसर के बाद दुबारा से युद पे त्रोन पे कौन बेटा था सिंगासन पे तो बैठा था मीर जाफर experient actually इसमें बहुत कन्फीज होते हैं कि میर जाफर बैठे थे हैं میर कासिम बैठे थे इसके नाम में मिर जाफर दौनवावार मिर जाफर मिर जाफर थे puppet पंपिट को ही बार बर बढर बिठाया जाएगा तो मिर जाफर थे puppet आपसे quiz question जो है वो ये है कि जो black hole tragedy जो आपकी हुई थी वो किदर हुई थी St. George में हुई थी या फिर Fort William में हुई थी या फिर Fort Castle में हुई थी जो की Bombay में था ये Bombay में था ये Calcutta में था और St. George मदरास में था तो आप कमेंट करके बताना है कि कहां पे हुई थी next video में आपको बताऊँगा 1857 का जो freedom struggle था उसके बारे में बताऊँगा उसके जो हमारे उसके क्या causes थे और उसका failure क्यों रहा और उसमें कौन कौन से किस personality ने उनको support किया उसके बारे में हम बात करेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like जरूर करें और कोशिश करें कि आप इस lecture में throughout बने रहें ताकि आप सारा content अच्छे से देख सकें समझ सकें और अच्छे से prepare करते रहिए all the very best